और आज का जो लेक्चर होगा वो बिसिकली फिजिक्स का सबसे इंपॉर्टेंट चेप्टर और वन अब दो टॉफिस चेप्टर माना जाता है इसको अम लोग पढ़ेंगे ठिक आप देखें अल्टरनेटिंग करेंट स्टार्ट करने से पहले कुछ बाते हम आप लोग को बत और वेप्स में यह बिसिकली 11 क्लास में पढ़ा दिया जाता है अब चुकि जो नहीं इसको पढ़ा होता है उनको तो यह चेप्टर और इसका अगला जो ट्वेल्थ में वेब ऑटिक्स उनको अच्छे समझ में आता है लेकिन जिनका यह थोड़ा वीक होता है उसको इस फॉलो किया तो ठीक कैसी किया जाता है अल्टरनेटिंग करेंट का यह सभी में हिंदी में यहां पर आप लोगो लिखा दूँगा जो भी कॉंसेप्ट है उसको याद करने का पूरा तरीका में आप लोगो समझा दूँगा तो यार यह यह नो अगर सेशन आपको दा तो प्लीज लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कूल मत बोलना तो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम को अल्टरनेटिंग करेंट अब देखें अल्टरनेटिंग खरेंट पढ़ने सब आप लोगों को पता होगा एक टर्म मैं आप लिख देता हूं कि किसी भी लूप से मांझे यह लूप है मांझे यह बोड़ी लूप है तो किसी भी लूप से कितने मैंगनेटिक फील्ड लाइन्स इंटर कर रहे हैं या फिर इससे बाहर निकलते हैं या कलको इससे बाहर निकलते हैं या फिर इसके अंदर जाते हैं उसी को क्या बोलाता ह लोप इस नोह जो अगनितर कर सकते हैं यह फिर उसलूप से बाहर निकल सकते हैं उसको क्या बोलता है ज् specification होता कि अन्यूंरिकल वैलू वैल्य हुई का डॉडट आगर येलक्ट्रिक फिलड़ाइंस होता दो यह डॉट और लिग दैन इसलहे हैं यहां अक्षिर्टन करें तो सबको पता ही ऑगा क्या होती है दससे घलास में Гो को पढ़ लेते हैं जिसका just गया हो है जो मतलब कैसा है क्रेंट जिसका ड्रीक्रट क्या हो के कर दोता हुआ है ळीए कॉस्ट फिटा हमें इसे तरीका जाद रखिए क्रॉसinta य। इसे तरीका याद रखिए क्रॉस강 नहीं खुलता तो क में खुलेगा पॉर्ट में आपकल नहीं खुलेदा अब दर अब तक constant एरिया तो constant है यहां पर रख दिया तो एरिया तो constant है मैंटी फील्ड भी constant लगा के ही रखें हैं लेकिन current की उत्पत्ति तब होगी न जब या तो बी इस जो जो जब तो एक पर लोगे इसनसे अप लोगो नेपकर बिल्कुल यादे बीचेंज व या फिर ए चेंज ओ या फिर ठीटा चेंज व तीनों मैं सर हम बदलेंगे थीटा को अच्छे सर थीटा कैसे बदलेगा थीटा किसके किसके बीच का होता है थीटा होता है magnetic field और एरिया वेक्टर के बीच का एरिया वेक्टर तो हमेंसाब perpendicular to the surface हो रहा है और मेंटी फिल्ड है अंदर तो उसके बीच का एंगल कैसे बदले सर बिल्कुल बदल सकते हैं काम करो इसको लगो घुमाने अच्छा सर बिल्कूल सभाज में आ इसको घुमा देंगे तो सब्सक्राइब बिल्कुल धुमा के देखो हर टाइम जब घुमेंगा ना तो हर टाइम ठीटा बी और एक के बीच का एरिया वेक्टर और के बीच का एरिया के हमेसा क्या होते रहेगा चेंज होते रहेगा अच्छा सर यह भी समझ में आगया कोई दिक्कत नहीं कोई परसानी नहीं हमने थीटा को चेंज किया थीटा चेंज हो गया घुमाने से तो सर क्या लिख सकता है थीटा तो चेंज हो रहा है तो क्या थीटा ल सबने पढ़ाओं सरो सबस्क्राइब और सब्सक्राइब पढ़ाइब तो हो गया कुई दिक्कत नहीं अब सरा इसे ई कैसे लेकर आना चाहते defense जिर्वें इलेक्ट्रो मेंगिटिक इंड़ेक्शन चेप्टर पढ़ा होगा उनको पताएए उने360 ने बोल तो आप इसको differentiate मार देज़े कहने का मतलब कि अगर आपने जस दिन इसको डिफरेंसियेट मार दिया फाइए बदल जाएगा मतलब कि जिसदिन आपने डिफाइ को डिटी के रिस्पेक्ट में differentiate कर दिया मतलब 5 को मार दिया time के respect में अब ये EMP के बराबर हो जाए ए फ़राड एक पर में ठीक है अच्छा सर्म इसको differentiate मारना पड़ेगा बिल्कुल तो 5 को differentiate मारते क्या बन जाएगा अच्छा तब तक इधर क्या हो जाएगा सर इधर हो जाएगा बी यह तो constant है तो constant का differentiation होता नहीं है variable कोई है सर कॉसों मेगा टी वरीबल कोई है क्यों कि टाइम के हिसाब से हमेशा theta तो बदल रहा न तो कॉसों मेगा टी इस वरियेबल अच्छा सर कॉस का differentiation क्या होता है सब को पता होगा इसमें जो flux होगा वो होगा बी ए कॉस ओमेगा टी और जो potential generate हो चुका होगा इसको घुमाने से सर घुमाने से बिल्कुल यहीं तो पास बोला था नो आपका साइंटिस्ट ने कि अगर बी ए और ठीटा किसी एक को ह ech kelle करते हैं तो यह मुएफ जेनरेट होगा और इस तकीटना यह मुएफ जेनरेट हो रहेया इस लूप में bara स्वाट साइंच ऑमेगा टी अच्छा सर अब यह Oh may चेप्टर में बोलते हैं basically, circular motion यह सब में हम angular velocity बोलते हैं इसमें हम angular frequency बोलते हैं waves के जितने भी चेप्टर आएंगाbach philosophic shaking क्या बोलते हैं angular frequency ठीक्या अच्छा इस समझ में आगया है ही है potential समय के साथ change हो रहा है बिल्कुल ए नॉट क्या सरे नॉट क्यूंकि मेरे हिसाब से इन wn 영화 कैसे फॉले कि कॉंस्टेंट होगा सर क्योंकि B कॉंस्टेंट अच्छा सब्今me अनट भी स्कुंस्टेंट है इसको नोट किते किये फिरम इनट पे भी बात करते हैं भी टो एंट इसको सब्सक्राइब क्या अच्छा और निल्ट सब्सक्राइब 2 neighbour do लेगा क्या होता रहेगा उलिए आफेंस इसको एसी प्रॉटेंसियल बॉल देंगे alternating potential बोल देंगे, इसको क्या बोल देंगे, चुकि चेंज हो रहा है ना, जैसे हम alternating current को alternating बोलेंगे क्यों change हो रहा है, तो potential को भी हम क्या बोल देंगे, AP alternating potential सर यह change हो रहा है, कोई बात नहीं, सर a naught क्या है, देखे, a naught e naught है क्या, अच्छा, e is equal to actual b a omega sin omega t अब सोच ये जो sin theta होता है sin theta ये maximum कहां से कहां हो सकता है ये maximum हो सकता है 1 अपने पड़ा होगा, sin theta की maximum value कितनी होती है 1 अच्छा सब sin theta की maximum value 1 तो जिस दिन ये 1 हो गया, sotचो E कितना हो जागा BA omega तो कहीना कहीने ये EMF की कौन सी value है, maximum value कि maximum जो potential हो सकता है जो यहाँ पर create हो सकता है इस loop में जो maximum voltage आ सकता है वो आ सकता है B A omega वो किस दिन आएगा जिस दिन sin theta 1 हो चुका होगा omega t कितना हो चुका होगा 90 degree हो चुका होगा मतलब एक ऐसा time आएगा जिस समय B और A का बीच का एंगल बिलकुल 90 degree perpendicular हो चुका होगा उस दिन sin 90 की value कितने हो जाएगी 1 और उस दिन EMF हो जाएगा B A omega और यह कौन सी value होगा maximum value of potential या maximum value of EMF बोल सकते हैं maximum value किस की हो जाएगी EMF की अब लोगों ने चुकी यह maximum value है इसलिए इसको E not बोलना शुरू कर दिया और इसको maximum value ना बोलके एक और नाम दे दिया that is peak value कौन सी value सर peak value तो E तो हमारा EMF है जो हर टाइम समय के हिसाब से change देता रहेगा लेगने E not जो है यह peak value है मतलब यह बताएगा करमान जी E not के value हम दे दिया 20 volt कितना दे दिया 20 volt मतलब इस loop में जो potential generate हो रहा है उस potential जो maximum पहुंच सकता है वो कहां से कहां से पहुंच सकता है 20 volt हमें सब 20 से नीचे ही रहेगा 20 maximum हो गया अच्छा से यह E not और E में एक relation भी आता उसको भी बताते है नोट कीजिए ठीक अब देखे हमारे घरों में जो light हमारे घरों में जो electricity आती है हमारे घरों में जो electricity आती है वे बेसिक लेक्चर आजका जो अगला लेक्चर होगा उससे पुरा नियुमरीकल बनेगा हमारे जतना भी नियुमरीकल आएगा एक्जाम में वह अगले लेक्चर से बनेगा आज का लेक्चर बिल्कुल थियोरी वाला होगा थियोरी हम पढ़ेंगे इसमें अगला लेक्चर में प्रॉब्लम कैसे कैसे हो लूप को जैसे अभी था ना यह लूप था जिसको हम घुमाया है तो यह में जन्रेट वर देसे घुमाया जाता है जिनको टेर्बाइन्स बोला जाता है ठीक ना अच्छा सर यह सब तो हमको जानने से मतलब है नहीं सर आप ऐसा बता है जिससे हमारा क्वेश्चन बन जा बिल्कुल तो हम सबसे पहले तो ई जान लिए एक और जो होता है इसको क्या बोलते हैं सर इसको बोलते हैं मतलब सबसे पहले इंप का मुदक करते हैं और soli सबसे पहले इसका उल्टा करते हैं सरो सबसे हैं मतलब मीद करक्रों कर देते हैं में कहने का मतलब कि एक चक्र में कितना घूम रहा है इससका इव्रेज़ इं Suni SAS और पढ़ए है convenience अपने कहीं से फॉलो किया वे थो उन्होंने सब बताया होगा इसको सबसे पहले इसका मीन करते हैं फिर इसका रूट कर देते हैं तो जो वैल्यू आता है वह हम लिख देते हैं यहां पर कि E SMS, और E naught में relation, क्या होता अशर E RMS और E not में relation, हमको पता है बडा कौन हैं? याद करने का तुरीग में यह बहुत भूलता है अदमी इसका relation, तो आपको पता है बड़ा कौन हैं यह बड़ा है, और यह О क्या है चोता है, तो अगर हम E0 is equal to ERMS लिखते हैं, तो चुकि ये बड़ा है और ये छोटा है, तो इसको भी तो छोटा करके लिखना पड़ेगा, तो छोटा करने के लिए तरीका होते हैं, या तो कुछ घटा दीजे, या फिर डिवाइड कर दीजे, तो इसमें डिवाइड लग जाता है, बड़ा है, तो बड़ा छोटा के बड़ावर को होगा, जिस दिन बड़ा को भी छोटा कर दीजे, ओर छोटा करने के तरीका रूट वी चोटा कर दीजे हैं, आपने ERMS के नीचे रूट तो इच्छोटा हो जाएगा, तो अगर आपको एकजाम में कन्फुजन के नीचे बच्चे क्या करेंगे ERMS अपन में रूट्टू लिखतेंगे जो कि गलत है तो सुझने का तरीका क्योंकि इसाम में बहुत ज़्यादे फॉर्मूले होंगे आपके पास तो ERMS चुकी छोटा है इसको छोटा करने के लिए रूट्टू से डिवाइड मार गए तो यह रिलेस्ट्रिस का सर्कुट कैसे बनाते है उसका बैटरी ऐसे बनाते है डीसी वाले का जो हमने अभी तक पढ़ा हुए है पुरा करणडिकि इससी बिता दिया तो DC का उसे बनाते I di C क्या कैसे बनाते हैं ऐसा Я क कितना एसर्थ येकल सईंटों मेगा टी में में कोई कोई लोग प्लसफाई भी जोड़ते थे क्यों जोडते हैं क्योंकि जब हम इसको derive कियें तो मान कि चलेते शरु में एंगल है B के बीच का कितना है जीरो फोटती वह कुछ और भी हो सकता है जिसे माझा धार एंटी इधर एर्या वेक्टर ऐसे हो 30 ड्यक्रिव को elogie होगा ना तो हम लेट से बोलते हैं प्लास में 5 सुरू का एंगल कितना है इसको लिए इतना सूजें इसको लेब इस या फेज कॉंस्टंट्ट कुछ लोग बोलते हैं को इसको क्या को पुटें वहाया यू क्या इंगल कॉस्टंट यह तो ओमेगा आपको बताएं दिया एंगुलर फ्रिक्ट एंगुलर वेरोसीटी और टी आपको टाइम बताएं दिया अच्छा सर ई इसका इनोट साइं ओमेगा टी यह तो हो गया कभी कभी क्या होगा इसका मार्किंग देदेगा 220 वोल्ट अच्छा सर 220 वोल्ट जब DC वाले में current electricity में देदा था न सर तो हमको समझ में आयाता था कि EMF की value है 220 वोल्ट अच्छा सर तो इसमें क्यों नहीं समझ मैं आगा अरे इसमें कैसे समझ मैं आगा सर 220 वोल्ट तो तीन तीन लोगों ले सकते हैं क्योंकि हमरे पर तो तीन तीन लोग खड़े हैं एसी के नाम पर DC में तो सर एक ही था यह हम समझ जाते थे अच्छा यह 220 लिख दिया तो जरूरी 220 होगा हम तुरंट क्या करते थे लेकिन इस टाइम इसका मार्किंग किये जाते हैं जितने भी डिवाइसे पर मार्किंग किये जाते हैं डैट मार्किंग विल भी सब्सक्राइब करोगे तो इस आयए थी वन्वन चाइप में आजब मतलब अब मांजो कोई तुम से सवाल पूछे कि DC है तुम्हारे पास 220 वोल्ट का और AC है तुम्हारे पास 220 वोल्ट का एक ग्जामपल जेनरल एक्जामपल DC है 220 वोल्ट और AC है 220 वोल्ट कौन ज्यादा खतरना होगा जाई इस बात है DC तो 220 220 है लेकिन AC 220 का मतलब हो है कि 220 220 into root 2 इसका maximum value इतना है 220 into root 2 एक्चुल में 220 rms वाला है maximum तो 220 into root 2 है तो यह ज्यादा potential होगा तो यह ज्यादा खतरनाक होगा तो AC 220 ज्यादा खतरनाक होता है रफ आप अपना नोट देखें हम यहां पर नोट नहीं करवा रहें ठीक न तो आप लोग को बस समझाते आ रहे हैं आप लोग इसमें से जो भी इसारीकिट इख देते हैं एक ऐसा सेर्किट एक ऐसा सर्किट जिसमें खाली जिसमें केवल और तर रजिस्टर अच्छाँ और सब्सक्राइब को सब्सक्राव के नाम लोग होते हैं नाम होता है इंडक्डर और ऑफसीटर दो हमारे चप्टर फीटर चापटर टो 550 तो लीटोख होंने मस्ट अपना खाली रोटिक टो ड्रकुट को यह होगीगा गैजिसटर फिल्द घेंगे और तैकि we exchange में जब आपका सवाल है तो लग जाए आपको कि कौन AC का कौन DC वाला है DC ऐसा दीखेगा डीसा दिखेगा अच्छा इते हारो गया और यह और यह होग्या यह अभी और यह ईओग्या यह यहत είναι यह क्या है अचीज दे दिया तो हम क्या समझेंगे E is equal to है E not sin omega t plus में phi यहीं है सर sin omega t plus में phi अच्छा सर ठीक है कोई दिक्कत नहीं sin omega t plus में phi हमको समझ में आ गया सर अच्छा उस time इस time दोनों time हम current निकालते हैं इस time current क्या होगा अच्छा धर जतना इतनाologित अब्र्णक्राइब अगर प्रस्पार्स और इसमें प्लोमेगा ड़िए नहीं है अब आधाता सर उसमें इसमें आई क्या होगा निकालते हैं E is equal to है little sin omega t plus में phi तो सुचोuje phon किया होगा वहीं formula लागा वी सीकोल to इसमें भी लगेगा लेकिन अब वी नहीं है वी है तुम्हारा इनॉट साइन ओमेगा टी प्लस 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 अच्छा देकिए जितना भी टेरिवेशन है उसमें फाई को जीरो लेकर चल रहा है ताकि आसान लगे आपको यह नहीं कि पहले यहां भतियार डाल देजिए इतना बड़ा इक्वेशन इसलिए हम फाई को जीरो ही लेकर चल रहाए है सब इक्वेशन में बस आपको बदा दिये कि फाई का मतलब क्या होता है वो सुरू का अंगल अगर करका वो जीरो है नदब बी और एक के बीच का शुरू का अंगल जिरो है तो आप 5 बढ़ा अच्छा सर कोई दिक्कत नहीं कोई परसान ही नहीं तो यहां से क्या होता ना लोगों ने इनॉट अपॉन में आर को सोचो यहां पे इनॉट अपॉन में यह यही तो मैक्सिमम है क्योंकि अब सब चीज तो DC में तो सब यहीं है इनॉट भी यहीं है इनॉट भी यहीं है सब चीज तो DC में यहीं होता ना अकेला यहीं लेकिन इसमें तो सब अलग अलग होता है तो DC क्लिए तो मैक्सिमम यहीं है अब मैक्सिमम अपॉन में आर क्या हो जाता है करेंट अच्छा ही करेंट भी कौन वाला है मैक्सिमम करेंट डिसिक ले तो यह maximum current भी यही है और maximum potential भी यही है तो सोचो maximum potential upon में resistance क्या हो जाता है maximum current तो maximum potential upon में resistance क्या हो जागा maximum current मतलब I not sin omega t अगर सर अच्छे सर आई बल्कुल maximum current लेकिन कौन से सर्कुट के लिए है क्या हो जाता है इसमें बता है कि सबसे इंपोर्टेंट क्या बात है यह सको नोट की जल्दी से इसको मिटा देते हैं देखिए सबसे इंपोर्टेंट बात E is equal to E not sin omega T, I is equal to I not sin omega T, अच्छा सर मैक्सिम्म करेंट है, यह I हमको पता चल गए, करेंट है, I not क्या हो गया सर, E not upon में R, I not क्या हो गया, E not upon में R, DC circuit के लिए I क्या होता है, V by R, कोई दिक्रत नहीं है, किसके लिए हो गया, DC के लिए, लेकिन AC के लिए यह नहीं है, यह AC के लिए तब, जब खाली circuit में क्यों हो, circuit में केवल, रजिस्टेंस हो, circuit में क्यों हो, register हो, कौन हो, register हो, मतलब सर, कलको अगर circuit में, capacitor आ गया तो, सर, E not upon में R, I formula लेगा, क्या नहीं, बिल्कुल है, तब capacitor होगा, I not, मतलब, maximum current निकालने का, अलग formula, अच्छा सर, inductor होगा तब, अलग formula, अच्छा सर, अगर को दोनों मिल जा तो, मतलब, register inductor साब हो, अलग formula, मतलब, हर के लिए, अलग अलग formula, लेकिन, जो common बात होगी, जो आपको सवाल solve करने के लिए करना है, अच्छा, यह वाला, यहाँ पर जुद्ध होगा, E not type को कैसे पता चलेगा, equation देखके, मांजे किसीन देदिया, E is equal to, 100, sin, कितना देदिया, 20 entity, मांजे इतना देदिया, तो इसको देखके तो आप बता सकते हैं, compare करके, यहाँ से तो आप compare करी लोगे, compare कैसे कर लोगे, E not की जगे कौन लिखा, 100, तो E not हो गया, 100, और omega क्या हो गया, 20, हमको दो ही चीज़ तो पता करना होता, E not और omega, उसके बाद तो सवाल ही पूरा solve बढ़ाता, E not पता करना होता है, और omega पता करना होता है, और अगर किसी दिन marking दे दिया, तो अभी just 5 मिट पहले बता है, जैसे इसका marking देते कल को 50 वोट, तो 50 वोट से E not नहीं निकल जागा, बिल्कुल, यह क्या होता है, हमको तो फर्मूला पता है, यह E not is equal to E rms, root 2 की divide कि जो बढ़का है, उसके आगे divide, छोटा का आगे divide करो, तो और छोटा हो जाएगा, तो E sequences is E not, तो हमको सबसे पहले E not निकालना है, क्या निकालना है, E not, सवाल सॉल्व करते समय, सबसे पहले E not निकालना है, अब E not तो एक तो equation देतेगा, तो हमको E not पता चल जाएगा, और पता चलएगा, एक तो सबसे पहले E not निकालना है, अच्छा E not निकलना हो, इसके बाद हमको Z निकालना हो, क्या निकालना है जेड निकालना है देखिए पुरा एकदम हिंदी में लिख दे रहे हैं क्या क्या करना है आपको सवाल में करना क्या है ऐसे सब याद रहेगा नो तुरां दो सेकंड तीन सेकंड में आप कोश्चिन सॉल्ब कर देखिए का कोश्चिन सॉल्ब पुरा फ्रेम क की तरह याद करना क क्या करना है सबसे फ़ला करना है क्या करना कि सबसे पहले इनोक Нिक नोट नइक नहीं कविझे रहें को बता दिक्स्राइब impedance of the circuit पूरा अगले लेक्चर में सवाज में आप आएगा ठीक में अभी नहीं बता सकते हैं i-not का formula क्या हो जाएगा e-not और उपर देखें नीचे क्या है r तो r की जगा हो जाएगा z बस यहीं formula पूरा सवाल i-not is equal to e-not upon me z i-not is equal to e-not upon me z अब अगर purely अगली रेजिस्टिव है तो z की जगा हो गया r purely capacitor है तो z is equal to हो जाता है हम लिग देते हैं यहां पर इसको मिटागा हम लिग देते हैं पूरा यह अपने केवल capacitor है तो z is equal to हो जाता है xc और xc निकालने का क्या formula होता है वन अपॉन में omega c ओमेगा आपको omega frequency है पूरा question मैंने का हम लिग देते हैं ओमेगा क्या है जो आपको देखके equation पता चलेगा और c क्या है हमारा अपना capacitor अच्छा सर और अगर कल को inductor है केवल तो सर इंड़क्टर है केवल तो तो जेड इस इकोल टो होता है एक्सल एक्सल क्या होता है एक्सल होता है एक सेकंड एक सेकंड तो तो एक्सल होता है यहां पे ओमेगा एल अच्छा ओमेगा क्या होता है ओमेगा तो हमको equation देख कर पता चल जाएगा और यह गया होता है लोता है इंडक्टर की वैल्लु आपको बैठेंगे तो आपको करेंगे नहीं इंपोर्टेंट है मतलब बोल दिये हैं आपको एक बार दिमाग में आ जाएगा और आप याद कर लिजाए आपके दिमाग में बैठ जाएगा और आपको भी जिंदकी भूलिया कर नहीं सुचिए यहां पर L क्या है L L से देखिए L से आप मतलब निकल लेजिए उल्टा अपोजिट अरे L उल्टा लौ इससे पढ़ते हैं इसको ल को लौ पढ़िये उल्टा लौ से हम क्या पपड़ दिये हैं उल्टा तो आप याद रखे एक्सल में यहा गया मतलब इसको याद में बैठके आपको कुछ तो इसे होगा ना इसे तो रटने जाजेगा एक्सल रटक लीजेगा एक्सल इसको डो मेगा रटना कौन से भरी बात है लेकिन जब एक्जाम में बैठेगा ना तो फिर दोनों में कंफ्यूज होएगा इससे जो बोल दिया हम अब इंपोर्टेंट हो गया कि एक्सल एल मतलब क्या हो गया उल्टा और उल्टा नहीं होगा एक्सल उल्टा नहीं होगा एल मतलब उल्टा उल्टा नहीं होगा तो उल्टा नहीं होगा तो उल्टा नहीं होगा तो सीधा होगा ओ और हो गया- और फ़ीह उपलार हो गया जो टब गया की वैलू किया होगा यह अगले क्लास कवेड लेकश के वेड्ट कि सवाल्व करने के लिए आपको दो ही पालना एक ही काम करना सबसे पहले ही नीकालना यह इनौट के बाद निकालने का अलग निकालने को पता दियта सर बिल्कुल जिसको ही पतर वीडियो के रिवाइंड गरो इनोट निकालने के तीन तरीक अगर रेजिस्टर बराबरा अच्छा कैप सीटर है तो एक सी अच्छा एल उल्टा नहीं होगा मतलब एल सीधा होगा इंडॉक्टर एकसल ओमेगा लोगा तो यह उल्टा वन अपॉन मेगा सी ठिक इस टाइम क्या-क्या जेड होता है अगले क्लास में जब हम पढ़ेंगे तब बात करेंगे जाते आते एक इंपोर्टेंट चीज कि यहां पर इसको मिटा रहा है जाते एक इंपोर्टेंट चीज जो बता दें यहां पर जो ई आया था वो आया है इनोट साइन ओमेगा टी और आई क्या आया है आई नोट साइन ओमेगा टी कॉंपी में नोट करके कहीं चिपका दिजेगा कि जब रेजिस्टर हो तो इसकल ट तो जब आईम पूछे कि दोनों में एंगल का कितना डिफरेंस है आप बोलिएगा जीरो डिग्री तो अगर आई की डेखन यहां पर ढिंदि यहां पर आया रेक्सन इतनी ही होती है किस केस में , प्योर्ली रेभीस्यस्टर में , , मतलब मतलब घ्रेल्च के उपर जाएगा दोनों के टेरेक्शन पैरलल होता है , मतलब इन में फेज्ई डिफ्रेशन जीरो होता है , इन में फेज्ञ्ण इणे होता है , बना by dire значит ťा अगले वाले में जब हम देखेंगे कपसीटर में एल में तो इसमें फेडिफ्रेंस जीरो नहीं आएगा कुछ ना कुछ अलग आएगा इसलिए हम बता दिया आपको कि जब पी योली रजिस्टर होगा तो फेडिफ्रेंस कितना होगा जीरो मनें ई और आई में बिल्कुल अगले क्लास में मिलते हैं यह सब बात आपको जानना है तो अगला वीडियो आपको देखना पड़ेगा थैंक्यो झाल झाल